Hello everyone, Swami Vivekanand institute में आपका एक बार फिर से स्वागत है। So library and information science related video में आज आपके सामने एक नया टॉपिक जुड़ने को आ रहा है which is MARC. Each and every library student या यूज़र कहीं ना कहीं इस टर्म को जानता है कि what is M A R C, यानी कि जिसको हम MARC के नाम से जानते हैं या MARC 21 से डिनोट करते हैं। सो, आज हम इसके बारे में पढ़ेंगे और अगर देखा जाए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस या UGCNET के अंदर तो MARC 21 रिलेटेड काफ़ी बार क्वेश्चंस आते हैं related to structure of MARC या फिर उसके टैग्स, सब फील्ड्स या फिर ईयर रिलेटेड या उसको एज अ डिफरेंट स्टैंडर्ड्स के साथ क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाने का ईयर हो या उसके अकॉर्डिंगली information हो। इस तरीके से बहुत सारे क्वेश्चंस प्रीवियस ईयरली देखे गए हैं MARC के अंदर या MARC 21 के अंदर। तो इसके बारे में आप लोगों को प्रॉपर या एक तरह से पूरी जानकारी होना बहुत ज़रूरी है कि MARC क्या है और कब आया था, क्या टैग्स हैं, क्या सब फील्ड्स हैं। आज की क्लास में हम ये सब चीज़ डिस्कस करेंगे सो दैट MARC रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस आपके हैं वो आप अच्छे से एक्सेस कर सके और उनके अंदर जो भी आपकी information कंपाइल की गई है वो भी आप उसे अच्छे से जान सकें। ठीक है, तो बात करते हैं MARC की या फिर MARC 21 की, जो कि उसी का ही डिफरेंट वर्जन का फॉर्मेट है। MARC की बात की जाए तो सबसे पहले हमारी जो मेन इम्पॉर्टेंट टॉपिक आता है या एक तरह से मेन की पॉइंट आता है वो आती है MARC की full form, which is machine readable. ठीक है, तो ये फुल फॉर्म कैसे होगी, that is your machine readable catalogue. Machine readable catalogue यानी कि जब डिजिटली आपकी information को कंपाइल किया जा रहा है। अगर हम बात करें catalog की, लाइब्रेरी कैटलॉग्स की, ठीक है, एट दैट टाइम या काफ़ी टाइम पे मैनुअली catalog को प्रिपेयर किया जाता था। लाइब्रेरी बहुत तरीके से catalog बनाती थी, डिक्शनरी catalog हो गए, अल्फ़ाबेटिकली क्लासिफाइड catalog हो गए, बहुत तरीके से catalog को कंपाइल किया जाता था, बनाया जाता था। Main entries, added entries by accordingly AACR या AACR सेकेंड या फिर CCC या डिफरेंट कोड्स को यूज़ करके कैटलॉग्स बनाए जाते थे, प्रिपेयर किए जाते थे, ताकि बच्चों को उसके डॉक्यूमेंटेशन के बारे में information मिल सके, उसको ये पता चल सके कि उसका डॉक्यूमेंटेशन कहाँ है, क्या information उसके अंदर है। वो मेन मेन information हम इसके अंदर पढ़ते थे, जैसे कि टाइटल ऑफ द डॉक्यूमेंट या फिर statement of responsibility related to ऑथर, एडिटर, इलस्ट्रेटर, उनके बारे में जानकारी, पब्लिक पब्लिकेशन या पब्लिशर का ईयर, प्लेस, इन सब के बारे में जानकारी के लिए पेजिनेशन, जीएमडी जो होता था general material description, size, notes area, series area, ये सब कुछ उसमें डिफाइन किया जाता था ताकि बच्चे को उसके डॉक्यूमेंटेशन की information मिल जाए, डॉक्यूमेंटेशन के अंदर क्या-क्या मेन information है, इसीलिए कैटलॉग बनाया जाता था। फिर धीरे-धीरे जब इलेक्ट्रॉनिक रिसोर्सेज आए, digital resources आए, तो उसको एक तरह से चेंज कर किया जाने लगा, क्योंकि लाइब्रेरी कैटलॉग का क्या था कि आप उसको फिजिकली लाइब्रेरी में आके Access कर सकते हो या फिर ओपैक के थ्रू भी Access कर सकते हो, वेबसाइट में भी ओपैक के थ्रू आपको लिस्टिंग उसके अंदर मिल जाएंगी। बट MARC से क्या हुआ, आप वही एंट्री डाटा एक्सचेंज के लिए एक प्रॉपर bibliographic फॉर्मेट को कंपाइल करने के लिए, एक ही जगह से information Access करने के लिए यूज़ किया जाने के लिए MARC को लेकर आए गए। सो that MARC जब आया तो एक डिफरेंट एक standard मिला जिससे सारी information, सारा bibliographic डाटा एक ही जगह से एक्सचेंज किया जा सके। वही एक फॉर्मेट सब यूज़ करे और सब इजीली उस पर information Access, स्टोर, रिट्रीव कर सके, इसलिए MARC को लाया गया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इसके बारे में थोड़ी सी और जानकारी कि कब आया, किस तरीके से आया, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे आपको बहुत सारे कंफ्यूजन रिलेटेड या और अनदर एस्पेक्ट्स रिलेटेड क्वेश्चंस बन सकते हैं, तो ज़रूर ध्यान दीजिएगा। ठीक है, पहले आ रहा है आपका MARC यानी कि machine readable catalogue या machine readable cataloguing, that is a full form of MARC. MARC का जो पायलट प्रोजेक्ट था, देखा जाए तो ये माना जाता है कि 1965 से लेके 68 तक जितना भी MARC के अंदर ओरिजिनेशन हुआ वो यहाँ तक हुआ। ये एक टाइप टाइप ऑफ उसका पूरा पीरियड ड्यूरेशन था जिस टाइम पे उसने सब चीज़ किया, क्योंकि सारी libraries उसमें पार्टिसिपेंट हुई, डिफरेंट कॉन्फ्रेंसेस हुई, देन अलाउ किया गया, देन उनके पार्टिसिपेंट्स के बाद उनका डॉक्यूमेंट बनाने में या उसको एंटर करने में टाइम लगा, आफ्टर दैट उसको इम्प्लीमेंट करा गया। तो ये सारी चीज़ इसके अंदर आती हैं। तो MARC का पायलट प्रोजेक्ट जो शुरू हुआ, या यानी कि जो इसका इम्प्लीमेंट ईयर था कि MARC कोई ऐसी चीज़ है जिसको लाया जाए, कॉन्फ्रेंस में डिस्कस हुआ, there are different type of conferences जो कि हेल्ड हुई इन डिफरेंट मंथ्स।
इस ईयर में विच इज़ 1965। बहुत सारी कॉन्फ्रेंस, तीन चार कॉन्फ्रेंस होने के बाद ये डिसाइड किया गया कि कौन-कौन पार्टिसिपेंट्स बनेंगे, किस तरीके से MARC के अंदर एंट्रीज होगी, और स्टार्टिंग में जो ये कंपाइल किया गया वो library of Congress related, uh, library या उसके आसपास की libraries का information कंपाइल करने के लिए यूज़ किया गया, क्योंकि ये आया ही वही था। ठीक है, तो अगर देखा जाए कि MARC का पायलट प्रोजेक्ट कब शुरू हुआ तो वो 1965 में हुआ और 66 में बन के तैयार हुआ। अगर आपसे MARC का ईयर पूछा जा रहा है या बहुत सारे डिफरेंट फॉर्मेट्स में MARC दे रखा है तो आप उनका 66 ईयर लेके चलेंगे। MARC पायलट प्रोजेक्ट स्टार्टेड का 1965 ईयर लेके चलते हैं। तो ये दोनों ही ईयर कभी-कभार आपसे पूछे जा सकते हैं, तो आपको ये दोनों ही ईयर अपने ध्यान में रखना है, MARC रिलेटेड, MARC कब इम्प्लीमेंट हुआ, कब स्टैब्लिश हुआ, उस रिलेटेड। ठीक है, तो MARC का पायलट प्रोजेक्ट हमने पढ़ा 1965 में, 1966 तक। MARC 1 जो कहलाया जाता है वो 66 में इम्प्लीमेंट हुआ। देन MARC सेकंड आपका 67 से स्टार्ट होकर 69 तक कंपाइल हुआ, क्योंकि डिफरेंट एंट्रीज जो books की या डॉक्यूमेंटेशन की एंट्री थी उनको कंपाइल करने में, एंटर करने में इट विल टेक टाइम। जितनी भी पार्टिसिपेंट कंट्रीज थी उसमें, पार्टिसिपेंट libraries थी सॉरी, तो उन्होंने जितना भी टाइम लिया उसके अकॉर्डिंगली MARC के अंदर फॉर्मेट या information डाली गई, bibliographic डाटा डाला गया। ठीक है, लाए कौन थे इसका यहाँ पे एक नीचे मैंने लिखा हुआ है, that is your Henriette Avram, Library of Congress. तो अगर आपसे क्वेश्चन में पूछा जाता है कि MARC वाज डेवलप्ड बाय, तो नेम होगा हेनरीट अवराम, एंड कौन सा ऑर्गेनाइजेशन इसके साथ एसोसिएट था, किसने इसको प्रोवाइड किया, किसने इसको स्टैब्लिश किया, तो that is your Library of Congress. Library of Congress MARC लेकर आई थी। आफ्टर कॉन्फ्रेंस के बाद डिफरेंट कंट्रीज, डिफरेंट libraries उसके पार्टिसिपेंट्स बने, उन्होंने अपनी information उसमें डाली, सिर्फ और सिर्फ लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस के आसपास या उन्हीं से रिलेटेड libraries की। फिर धीरे धीरे जब बहुत इजी होने लगा इसका इम्प्लीमेंटेशन, अच्छे से डाटा एक्सचेंज होने लगा, तो ये एक ऐसा standard साबित हुआ जो फिर इंटरनेशनली फेमस होने लगा। तो एट 1971 it become a national standard for bibliographic data exchange in United States. तो 1971 में इसको नेशनल, पूरा यूनाइटेड नेशंस का, हालाँकि लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस उसी के अंदर से ही था ये, तब इसको पूरा नेशनली बना दिया गया, सिर्फ और सिर्फ यूनाइटेड नेशंस का bibliographic, national standard for bibliographic data exchange, उसके लिए इसको बनाया गया एक मेन standard. और फिर जब देखा कि ये बहुत सक्सेसफुल हो गया है, बाकी libraries भी इसको Access कर रही हैं, देन 1973 में इसको बना दिया गया International standard, यानी कि पूरे वर्ल्ड का International standard.
जो कि MARC था जिसके अंदर हम bibliographic डाटा को कंपाइल करते हैं और वहाँ से उसको Access भी कर सकते हैं, उस पर एक्सचेंज भी कर सकते हैं। Then MARC 21 1987 में आया, इसके डिफरेंट एडिशंस मैंने यहाँ लिख रखे हैं 1990 में, देन 1984, देन 2000। और 21 काफ़ी बच्चों को लगता है कि MARC का 21 क्या है, तो MARC 21 जो उसको नेम दिया गया दैट डिनोट ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी, क्योंकि ये ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के लिए एक बहुत ही मददगार bibliographic standard था, काफ़ी इजीली information को कंपाइल करने का तरीका था, तो इसलिए ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी को डिनोट करके इसका नाम MARC 21 को एप्लीकेबल किया गया 1987 में। तो ये कुछ अलग-अलग ईयर्स थे, जिस अकॉर्डिंग आपका क्वेश्चन डिज़ाइन हो रहा है उस अकॉर्डिंग ही आपको इन ईयर को Access करना है और इन ईयर का आंसर देना है MARC रिलेटेड, क्योंकि ज़रूरी नहीं है सिर्फ और सिर्फ आपसे MARC सेकेंड या MARC फर्स्ट या MARC का पायलट प्रोजेक्ट पूछा जाए, किसी तरीके से क्वेश्चन घुमा के वो आपको कुछ और भी Access करना चाहते हैं information, तब आपको ध्यान देना है कि वो किस information के बारे में बात कर रहे हैं, MARC का कौन सा ईयर, क्या फॉर्मेट का वो पूछ रहे हैं। कभी वो पूछ सकते हैं कि वो International Standard कब बना, तो अब आपका आंसर 1973 होगा। कभी वो आपसे पूछ सकते हैं कि वो नेशनल standard यूनाइटेड नेशंस का कब बना, तो आंसर इज 1971। तो इस तरीके से डिफरेंट ईयर्स को यहाँ पे कंपाइल किया गया ताकि अगर किसी भी तरीके से आपको MARC का क्वेश्चन पूछा जा रहा है वो आप उसको आंसर दे सकें, ठीक है। देन आ रहा है आपका MARC। MARC के बारे में क्या MARC है इसको थोड़ा सा और जान लेते हैं। सो, अगर देखा जाए तो सबसे पहला आ रहा है आपका MARC is a it is a standard set of digital formats, very very important, digital formats का सेट है ये standard set for the machine readable description of items catalogue by library. Library पहले जो आइटम्स को catalogue करती थी वो फिजिकली catalogue प्रिपेयर कर देती थी, आप उनको वो किस पे कंपाइल करती है, किस में उसका catalogue प्रिपेयर करती है, MARC में, क्योंकि वो उसको क्या देता है, machine readable description. मशीन के अकॉर्डिंगली मशीन का यूज़ करके उसकी description आप उसमें डाल रहे हैं और वही description कंपाइल होकर आपको एक डाटा के रूप में दिख रही है, एक standard सेट के ऊपर दिख रही है digital formats का। तो दैट इज़ योर MARC, ठीक है। ये आपका एक standard सेट है, प्रॉपर सारी information इस पर कंपाइल की जा सकती है ईच एंड एवरी डॉक्यूमेंट की।
पहले बहुत सारे रूल्स, बहुत सारे कोड्स का इस्तेमाल करके उसमें Access किया जाता था कि किस अकॉर्डिंगली उनको लगाना है या किस अकॉर्डिंगली उनको आ, क्या उसमें साइंस एंड सिंबल्स यूज़ होंगे। यहाँ पे वो पहले से ही स्टैंडर्डाइज सेट में कंपाइल किए जाते हैं। जस्ट आपको उसमें अपनी डिटेल्स डालनी है, बुक की डिटेल्स, और वो कंपाइल करके आपको एक bibliographic डाटा सेट प्रिपेयर करके उसका कैटलॉग दे देता है। तो that is your MARC. It is used for the identification and arrangement of bibliographic data for handling by computer. Computer का इस्तेमाल करके bibliographic डाटा को अच्छे से आइडेंटिफाई करना और अच्छे से उसको अरेंज करना, इसके लिए MARC बहुत ही ज़्यादा यूज़ किया जाता है ताकि एक प्रॉपर अरेंजमेंट मिल सके। अल्फ़ाबेटिकली ऑर्डर में ये डिस्क्राइब करता है डाटाबेसेस को जो भी उसके अंदर कंपाइल की जाती है या आइडेंटिफाई की जाती है। Then it is used to facilitate exchange data between institution, documentation center and other organization. Like libraries हो गई, डॉक्यूमेंटेशन सेंटर्स हो गए, इंस्टीट्यूशंस हो गए। अब वो एक फॉर्मेट का यूज़ करके आपस में डाटा को एक्सचेंज भी कर सकते हैं, इंटरचेंज भी कर सकते हैं। ये एक बहुत ही बड़ा एक तरह से फीचर है MARC का कि वो डिजिटली उनको डाटा को एक्सचेंज और इंटरचेंज करने का भी Access प्रोवाइड करता है, ताकि libraries और डॉक्यूमेंटेशन अपने डॉक्यूमेंटेशन को या जो भी उन्होंने MARC के अंदर डाटा प्रिपेयर किया वो Access करवा सके, दूसरे को भी वो प्रोवाइड कर सकते हैं, एक्सचेंज कर सकते हैं आपस में। तो ये चीज़ भी MARC के अंदर एक बहुत अच्छा फीचर लेकर आई। तो that is your MARC related definitions कि MARC बेसिकली है क्या, इससे आप लोगों को थोड़ा-थोड़ा पता चल गया होगा कि व्हाट इज MARC. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Next it's a main topic कि MARC के अंदर किस तरीके से एंट्रीज की जाती हैं, किस तरीके से information को कंपाइल किया जाता है। ठीक है, तो सबसे पहले देखा जाए तो MARC 21 tags and subfields, library catalogue आप लोगों ने सबने प्रिपेयर किया होगा, बनाया होगा, उसके बारे में पढ़ा होगा। वही फॉर्मेट MARC ने भी अपनाया है, वही फॉर्मेट सेम। तो कहीं ना कहीं आप लोग रिलेट करेंगे कि MARC का भी फॉर्मेट एंड आपका जो भी AACR में जैसे मेन एंट्री का फॉर्मेट होता है उसमें क्या-क्या सेक्शंस होते हैं, डिस्क्रिप्शन सेक्शन, वो सब सेम आते हैं। Even in your ISBD format वो भी एक तरह से सेम होता है, बट प्रॉपरली किस अकॉर्डिंगली वो लगाया गया है एक बार वो पढ़ के आपको और अच्छे से पता चल जाता है। इसके पे ऊपर भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जब हम इन यूनिट्स के डिस्कस करेंगे तो मैं आपको दिखाऊंगी, इसके ऊपर भी बहुत बार क्वेश्चन आया हुआ है। कोई भी चार टैक्स दे दिए गए हैं और पूछा गया है उसमें कौन सी information MARC एंट्री करता है या उसमें MARC प्रोवाइड करता है।
तो ये क्वेश्चन भी इसके अंदर आता है, तो इसीलिए इनके बारे में अच्छी नॉलेज होना, आपको पता होना बहुत ज़रूरी है। तो अगर देखा जाए MARC टैग्स एंड सब फील्ड, तो ये इसके मेन टैग्स हैं। इनके अंदर भी इनके सब फील्ड्स होते हैं, इनके अंदर इनके और मेन टैग्स होते हैं, फिर उनके अंदर भी सब फील्ड्स होती हैं। तो ये मेन मेन एरिया है किस तरीके से एंट्रीज को डाला जाएगा MARC के अंदर। तो जीरो एक्स एक्स देखा जाए तो that, uh, it's your control information and codes. MARC जब एक डॉक्यूमेंट को अपने अंदर एंटर कर रहा है तो वो एक रजिस्ट्रेशन या कुछ नंबर्स कंट्रोल फील्ड्स प्रोवाइड करता है, जनरेट करता है। That is, uh, come under control information and codes section. ठीक है, even your I S B N, I S S N number and D D C, U D C classification number, classification schemes का वो भी इसी फील्ड्स के अंदर आता है, क्योंकि इसमें कंट्रोल information भी है और कोड्स भी हैं। क्लियर? वन एक्स एक्स यानी कि आपको मेन एंट्री, मेन एंट्री का जो फॉर्मेट है वो सारा इसके अंदर आएगा। टू एक्स एक्स में आपका title, edition, imprint area. Imprint area अगर किसी बच्चे को नहीं पता है तो मैं बता देती हूँ, पब्लिक, पब्लिकेशन डिटेल्स, जिसमें ईयर ऑफ पब्लिकेशन आता है, place of publication and publisher name, ये चीज़ें आपकी पब्लिशर के अंदर आती है, इम्प्रिंट के अंदर आती है, इम्प्रिंट एरिया के अंदर। ठीक है, तो हमेशा ध्यान रखिएगा imprint area means that information. Three XS में आपका फिजिकल डिस्क्रिप्शन आएगा, पेजिनेशन, साइज, डॉक्यूमेंट का टाइप, ये सब चीज़ इसके अंदर आएंगी। Series statement, series related information सारा यहाँ पे, अ, इन्वॉल्व किया जाएगा। नोट सेक्शन यहाँ पर आएगा। देन सब्जेक्ट एक्सेस फील्ड और भी रिलेटेड जो फील्ड्स होंगी वो इसके अंदर आएंगी। Subject related information, added entries, all added entries, चाहे वो एडिटर्स रिलेटेड हो, इलस्ट्रेटर रिलेटेड हो, डिफरेंट ऑथर्स रिलेटेड हो। अगर थ्री ऑथर्स हैं तो मेन एंट्री जैसे वन पे बनी, बाकी के two authors statement of responsibility में भी आएंगे एंड टू ऑथर के रिलेटेड एडिड एंट्रीज भी बनेंगी, तो वो यहाँ पर आएंगी। Series added entry, series related added entries and location, वो भी इसमें आएंगी। ये भी क्वेश्चन काफ़ी बार आया, लोकेशन रिलेटेड किस फील्ड में आता है, तो वो एट एक्स एक्स में आता है। नाइन एक्स एक्स आपका आ रहा है लोकली डिफाइंड यूजर, जो आसपास से रिलेटेड यूजर से रिलेटेड information होगी वो यहाँ पे डिफाइन की जाती है। तो ये मेन आपके सब फील्ड से आप इसको नोट डाउन भी कर सकते हैं, जो मेन इसके अंदर information कंपाइल करते हैं। इनके अंदर अब पता चलेगा आपको कि क्या-क्या information कौन से नंबर या कौन से टैग के अंदर आप इन्वॉल्व करते हैं। सो वो हमारा नेक्स्ट स्टेप है।
क्लियर? सो सबसे पहला जो हमने फील्ड पढ़ा था which is zero x x, ठीक है, zero zero X control field and journal information. अब उसके अंदर भी information आ रही है और इसके अंदर से भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, तो इसीलिए ध्यान से पढ़िएगा। कुछ कुछ इसमें बहुत कंपाइल है जिसमें मैं डबल टिक लगवाऊंगी, वो काफ़ी बार पूछे गए हैं, बाकी और तरीके की चीज़ें भी इसमें पूछी जा सकती हैं, तो इसको पढ़ते हैं। ज़ीरो ज़ीरो वन आपका कंट्रोल नंबर है जो MARC जनरेट करता है, ठीक है, प्रॉपर कैरेक्टर्स के अंदर ट्वेंटी थ्री कैरेक्टर्स इसके अंदर इन्वॉल्व होते हैं, उसमें से वो जितना भी है उसका एक प्रॉपर कंट्रोल नंबर जनरेट करता है MARC, जिस नंबर के अकॉर्डिंगली वो आपका डॉक्यूमेंट अपने डाटाबेस में सेव कर रहा है, kind of registration number, application number, इस तरीके से। ज़ीरो ज़ीरो थ्री पे आता है आपका control number identifier. Control number identifier के अकॉर्डिंगली भी एक नंबर जनरेट किया जाता है जो उसको आइडेंटिफाई करेगा, वो भी MARC के अकॉर्डिंग जनरेट होता है। ज़ीरो ज़ीरो फाइव आपका date and time latest transaction, date and time यहाँ पे कंपाइल किया जाता है ज़ीरो ज़ीरो फाइव में। इसके अलावा और भी आ रहे हैं, सब चीज़ नहीं भरी जाती, काफ़ी, अ, डिफरेंट टाइप ऑफ libraries पे डिपेंड करता है कि वो किस टाइप की information इसमें कंपाइल करेंगे। तो ये तीन information कंपाइल की जाती हैं। Zero zero six fix length data element है, वो बहुत कम जगह भरा जाता है, बट आपको पता होना चाहिए कि कौन सी टैग फील्ड में क्या information दी जाती है। Zero zero seven physical description fixed length या field, and then zero zero eight fixed length data element, जिसमें से ये आपके मेनली कंसीडर किए जाते हैं, तो इनके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है, बाकी सब पे भी आ सकता है, तो आपको अच्छे से सब ही पढ़ना है इसमें। देन कंट्रोल फील्ड्स के अंदर ही थोड़ा और आगे बढ़ेंगे तो ज़ीरो ट्वेंटी सारे मैंने यहाँ पे कोड्स नहीं लिए हैं, जो मेन है आपके जिसमें डिटेल ज़्यादा भरी जाती है वो लिया है। तो ज़ीरो ट्वेंटी अगर आप देखें तो that is I S B N which is your international standard book number. Her book के अंदर I S B N provide किया जाता है, तो वो जो एंटर किया जाएगा वो यहाँ पे किया जाएगा ज़ीरो ट्वेंटी टैग पे। तो अगर आपसे पेपर में पूछा जा रहा है कि ज़ीरो ट्वेंटी टैग में आप क्या डालेंगे, तो that is I S B N, your answer is I S B N, ठीक है। Then zero twenty two I S S N international standard serial number, अगर, अ, डॉक्यूमेंट जर्नल है या पीरियोडिकल है या मैगजीन है या सीरियल है तो उसके ऊपर I S S N number आपको मिलेगा, which is your international standard serial number.
ठीक है, तो वो आप 022 में कंपाइल करेंगे। हमेशा ध्यान रखिएगा टैग से सिमिलर 020 में अगर आप ISSN लगा कर आ रहे हैं तो वो गलत आंसर होगा। 020 is for ISBN, 022 is for ISSN, ठीक है। 080 फॉर UDC यानी कि universal decimal classification. If library classify कर रही है अपने डॉक्यूमेंट को बाय यूजिंग दिस स्कीम तो वो जीरो ट्वेंटी, जीरो एट्टी में, सॉरी, जीरो एट्टी में वो UDC का कॉल नंबर, जो भी बुक का कॉल नंबर होगा UDC के अकॉर्डिंग अगर उसको क्लासीफाई किया गया है तो वो यहाँ पर डालेंगे यूनिवर्सल डेसिमल क्लासिफिकेशन की जगह। बट अगर वो DDC यूज़ कर रही हैं तो 082 में डालेंगी, ठीक है। और एडिशनल नंबर्स हैं या और एक्स्ट्रा हैं तो वो दोनों में ही डलते हैं, DDC रिलेटेड एडिशनल नंबर वो यहाँ पे डाला जाएगा, ठीक है। तो ज़्यादातर लाइब्रेरी अगर DDC यूज़ करिए तो वो यहाँ पर उसका कॉल नंबर, बुक का जो भी नंबर है कॉल नंबर, वो यहाँ पर डालेंगी, ठीक है। देन आ रही है 100, ये तो था ज़ीरो का टर्म, जीरो एक्स सिक्स का। अब आ रहा है हम 100 की तरफ। 100 जो हमारा मेन था that is your main entry field, ठीक है। 100 अगर आपसे पूछा जा रहा है कि मेन एंट्री किस में जाती है तो वो 100 में जाती है, ठीक है। 100 के अंदर भी आपको चार और डिफरेंट टाइप ऑफ टाइटल्स दे रखे हैं और इसके अंदर भी प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन आया हुआ है, इन्हीं चारों को दिया हुआ है और आपस में इसके ये नंबर्स दिए गए हैं, उनको कहा है कि आप मैच करिए करेक्ट ऑर्डर के साथ। तो 100 तो 100 आपका है ही main entry personal name author का, वो तो आपको डालना ही है। बाकी सब names different different according to documentation centre और लाइब्रेरी के अकॉर्डिंग देखा जाता है कि वो यूज़ होंगे या नहीं होंगे। 110 है आपका कॉरपोरेट नेम। अगर आपकी मेन एंट्री कॉरपोरेट नेम पे बन रही है तो आप वहाँ यहाँ पर डालेंगे वो। 111 में है आपका मेन एंट्री मीटिंग नेम। अगर आपका documentation meeting name related heading entry बना रहा है या मेन एंट्री बना रहा है तब आप अपनी मेन एंट्री यहाँ पे डालेंगे। ऐसा नहीं सब चीज़ भर देंगे, नहीं, जहाँ जो आपकी मेन एंट्री जा रही है। अगर पर्सनल नेम सबसे ज़्यादा तो ऑथर नेम यहीं पे आता है डॉक्यूमेंटेशन में, तो हम यही यूज़ करते हैं। कोई कॉर्पोरेट नेम यूज़ कर रहा है तो वो 110 में भी डालेगा। देन कोई मीटिंग नेम यूज़ कर रहा है तो वो 111 में डालेगा। और कोई यूनिफॉर्म टाइटल यूज़ कर रहा है as a main entry, uniform title को वो यूज़ कर रहा है तो वो 130 में कंपाइल किया जाएगा, डाला जाएगा मेन एंट्री को। तो ये आप हमेशा ध्यान रखिएगा, these are your main sub fields related to MARC tags, ठीक है। Then title related fields, title related fields आ रहा है इसके अंदर 200 में, तो 200 में 210 है आपका टाइटल रिलेटेड फील्ड्स आप 200 में डालते हैं। उसमें भी हम हर जगह टाइटल नहीं डालते, जो जो मेन है मैं इस पर डबल टिक करवाऊंगी। 210 में आपका एब्रीवेटेड टाइटल जाएगा, इन केस एब्रीवेटेड टाइटल है तो।
222 में की टाइटल है, 240 में आपका यूनिफॉर्म टाइटल है, 243 में आपका कलेक्टिव यूनिफॉर्म टाइटल है। तो देयर आर डिफरेंट वेज, क्योंकि बहुत सारी libraries and documentation and institution centres हैं, सबकी डिफरेंट टाइप ऑफ डॉक्यूमेंटेशन होता है। ज़्यादातर जो टैग्स यूज़ कर जाते हैं वो मैं डबल टिक करके आपको बता ही रही हूँ, बट ये सब भी इसके फील्ड के अंदर और पूछे जा सकते हैं, तो इनको भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है, लर्न करना है। 245 जो हमारा मेन टाइटल है, जो सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है, विच इज़ 245 फॉर टाइटल स्टेटमेंट, जहाँ पे हम अपना टाइटल information डालेंगे, टाइटल रिलेटेड information, तो वो 245 में डलता है इसके अंदर। 246 आपका वेरिंग फॉर्म ऑफ टाइटल आ रहा है और 247 में आपका फॉर्मल टाइटल आ रहा है। और भी बाकी टैग्स इसलिए दिए जाते हैं ताकि डिफरेंट फॉर्मेट, डिफरेंट डॉक्यूमेंटेशन को भी अच्छे से अरेंज किया जा सके, ठीक है। 245 आपका टाइटल स्टेटमेंट आता है, मेन टैग है, इस पे भी क्वेश्चन आया हुआ है। देन एडिशन और इम्प्रिंट एरिया 200 की सीरीज में एडिशन और इम्प्रिंट भी आएँगे, ठीक है। उसमें खाली टाइटल आ रहा था तो उसलिए मैंने टाइटल फील्ड्स लिखी थी उस पर। अब एडिशन आता है आपका 250 में, that is your main field. जो भी एडिशन है बुक का 250 में लिखा जाएगा, जिस पे भी सर्कल हो रहा है that is your main text, जिनके बारे में बार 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 क्वेश्चन होता है क्योंकि ये सबसे ज़्यादा यूज़ किए जाते हैं। बाकी भी आपको ध्यान में रखना है, मैं बार बार इसलिए कह रही हूँ कि इनकेस कब सिर्फ आप इन्हीं को याद करें और इनमें से क्वेश्चन आ जाए तो फिर वो आपके लिए नुकसान हो सकता है आपका, तो इसीलिए बाकी चीज़ों को भी आपको याद करके चलना है, एक्सेस करके चलना है। इन पे थोड़ा विशेष ध्यान देना है क्योंकि ज़्यादातर इन्हीं के ऊपर क्वेश्चन आता है, क्योंकि यूज़ ज़्यादातर यही टैग्स किए जाते हैं। 244 इफ़ आपके पास म्यूजिकल प्रेजेंटेशन स्टेटमेंट है वो आएगा इसमें। 255 अगर कोई कार्टोग्राफिक मटेरियल डाटा है वो आएगा। 256 कंप्यूटर फाइल कोई अटैच है या कोई एक्स्ट्रा है या वो उसी फॉर्मेट में है तो वो information आएगी। देन 260 आपका एक मेन फील्ड आ रहा है जिसमें आपका पब्लिकेशन डिटेल यानी कि place, year of publication, place of publication और पब्लिशर का नेम, तीनों चीज़ आती हैं, तो ये भी आपका एक मेन टैग आ रहा है। देन 263 प्रोजेक्टेड पब्लिकेशन डेट, 264 है आपका प्रोडक्शन, पब्लिकेशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन, और 270 आ रहा है उनका एड्रेस, क्योंकि ये डिफरेंट टाइप ऑफ पूरी कंट्री, पूरी वर्ल्ड वाइड वर्ल्ड में ये इम्प्लीमेंट किया जाता है, तो बहुत तरीके की लाइब्रेरी है, किसी के लिए ये इम्पोर्टेंट होगा, किसी के लिए ये, बाकी सब टैग्स उनके लिए प्रिपेयर किए गए हैं ताकि जो वो एक्स्ट्रा मटेरियल की information भी देना चाहें। जो मैं सर्कल कर रही हूँ that is your main text, ठीक है, जहाँ पे हम information डालते ही डालते हैं।
ठीक है। सो ये आज के हमारे टैग्स थे MARC रिलेटेड, ठीक है, जो हमने आज पढ़े। आज मैंने अभी आपको हाफ टैग्स करवाए हैं एडिशन तक के। इसके बाद के टैग्स नेक्स्ट पार्ट 2 में हम कंपाइल करते हैं, सो दैट अभी आप MARC के बारे में इतनी जानकारी को अच्छे से एक्सेस करें। अगर इकट्ठे इतना सारा information दिया जाता है तो कभी-कभार वो कंफ्यूजन होता है। आफ्टर दैट नेक्स्ट वीडियो जो पार्ट 2 की आएगी MARC के ऊपर, तो उसके अंदर हम बाकी जो भी इसके टैग्स एंड सबफील्ड्स रहते हैं वो सारा कंपाइल करेंगे, प्लस स्ट्रक्चर ऑफ MARC जिसके अंदर लीडर, डायरेक्टरी, रिकॉर्ड सेपरेटर, वो सारी चीज़ें आती है, वो भी हम अच्छे से डिफाइन करके या अच्छे से उसको उसके बारे में पढ़ेंगे। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन क्या-क्या MARC रिलेटेड पूछे गए हैं उनको भी कंपाइल किया जाएगा। तो MARC 21 का ये MARC का पार्ट 1 आप अच्छे से एक्सेस कीजिए। कोई भी डाउट आता है आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। इसी के बाद आपका कल पार्ट 2 भी आपके सामने आएगा, सो दैट फिर MARC रिलेटेड जितनी भी information थी इन दोनों पार्ट्स के थ्रू आप तक पहुंच जाएगी। बाकी अगर आपको कोई और भी टॉपिक्स पे वो बनवाना है, कोई भी और टॉपिक्स पे आपको वीडियो चाहिए, आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, मैं उसको ज़रूर देखूंगी एंड उसको प्रिपेयर करूंगी। साथ के साथ आपके कोई भी और, अ, क्वेरीज है वो भी आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, उनके ऊपर भी मैं देखकर आपका आंसर प्रोवाइड करूंगी आपको, ठीक है। अभी MARC रिलेटेड जो आज हमने डिस्कस किया information, वो आपको, अ, किस तरीके से MARC क्या आया, कब आया, किस तरीके से उसको इम्प्लीमेंट किया, ये हमने कंपाइल किया है। तो इसको आप अच्छे से पढ़िए, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा वीडियो को एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जो न्यू यूज़र हैं वो प्लेलिस्ट में जाके बाकी library and information science की सारी वीडियोस देख सकते हैं, जिन जिन टॉपिक्स में मैंने वीडियोस अभी तक प्रिपेयर कर ली हैं, कर ली हैं, ठीक है। बाकी और जो टॉपिक्स रहते हैं उनके ऊपर भी वीडियो प्रिपेयर होंगी एंड टाइमली आप तक पहुंच जाएंगी। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। Thank you so much.